नमस्कार साथियों मेरा नाम है रिशब राजपूत और आप देख रहे हैं खबर हाट और इस समय के न्यूज अपडेट्स वाली वीडियो में आपका एक बार फिर से हारदिक स्वागत है तो चलिए अभी के कुछ मुख्य अपडेट्स के बारे में बात की जाए पहला अपडेट आ रहा है जंतर मंतर में हो रहे केंदर के खिलाफ प्रदर्शन को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर में केंदर सरकार की टैक्स नीतियों के खिलाफ केरल सरकार गुरुवार आठ फरवरी को प्रदर्शन कर रही है इसमें केरल के CM पिन्नाराई विजयन, दिली CM अर्विंद केजरिवाल, पंजाब CM भगोंतमान और CPM महासचीव सीताराम यचुरी भी शामिल है इस दोरान विजयन ने कहा आज का दिन भारत के इतिहास में अहम दिन होने जा रहा है हम यहाँ भारत के संगीय धांचे को सुरक्षित रखने के लिए एक साथ आए हैं हम एक लड़ाई की शुरुआत कर रहे हैं जो राज्यों के साथ समान व्यवाहर को सुनिश्चित कर रही है बदवार साथ फर्वरी को इस मुद्दे पर करनाटक के सिएम ने जंतर मंतर पर प्रोटेस्ट किया था इसमें करनाटक के मुखे मंतरी सिधा रमया और डेपीटी सिएम डीके शिवकुमार शामिल थे करनाटक और के लावा तमिल नडू तेलंगाना भी केंदर सरकार पर फण्ड के बटवारे में बेदबाव का आरोप लगा चुकी है आपको बता दिया जाए केरल और करनाटक सरकार केंदर से मिलने वाले टैक्स शेर और फंड के बटवारे को लेकर हो रहे बेदबाओ के खिलाफ आवाज उठा रही है पदर में फाइनेंस कमिशन के लागू होने के बाद केंदर की तरफ से मिलने वाले टैक्स शेर में करनाटक की हिस्सेदारी 4.17% से गटकर 3.64 रह गई है इसकी वज़े से राज्ये को टैक्स में 62,098 करोड रुपे का नुकसान हुआ है केरल और करनाटक की सरकार के मताबिक भाजपा शासित प्रदेशों को ज्यादा फंड दे रही है पिनाराई विजयन का ये भी कहना है कि देश के 17 राजियों में NDA की सरकार है केंदर सरकार पूरी तरह से इन 17 राजियों को ही फेवर करती है जो NDA में नहीं है उनको नजर अंदाज किया जा रहा है इस आंदोलन का उदेश्य केवल केरल के ही नहीं बलकि सभी राजियों के समवेदानिक अधिकारों की रक्षा करना है इस संगर्ष का उदेश्य किसी पर विजय प्राप्त करना नहीं है बलकि ये सुनिश्चित करना है कि हम आत्म समर्पन करने के वज़ाए अपने हक के लिए लड़े हमारा मानना है कि पूरा देश इस विरोध के समर्थन में केरल के साथ खड़ा रहेगा अगला अपडेट है कॉंग्रेस पार्टी का संसद में ब्लैक पेपर को लेकर कॉंग्रेस के राष्टि अध्यक्ष मलीकारजुन खरगे ने मोधी सरकार के खिलाफ ब्लैक पेपर जारी किया है उन्होंने कहा है कि हम आज केंदर सरकार के खिलाफ ब्लैक पेपर निकाल रहे हैं क्योंकि वे हमेशा सदन में अपनी कामयाबी की बात रखते हैं और जब हम उनकी विफलता बताते हैं तो हमें महत्व नहीं दिया जाता इस ब्लैक पेपर में हमारे कुछ मुख्य मुद्दे हैं जो की है बेरोजगारी जो की देश का एक बहुत बड़ा मुद्दा है इसलिए हमें यहा कदम उठाना पड़ा है देश में लोग तंतर को खतरा है बीते 10 साल में 411 विदायकों को भाजपा ने अपने पाले में कर लिया है उन्होंने कॉंग्रेस की कई सरकारे गिरा दी वे लोग तंतर को खतम कर रहे हैं अगला अपडेट दिल्ली सीम अरविंद केजरिवाल और एडी को लेकर आम आदमी पार्टी ने दिल्ली जलबोड डीजेबी से जुड़े मनी लॉंडरिंग मामले में एडी के आरोपों को सरासर जूट बताया है आपने कहा है कि वहाँ पार्टी को बदनाम करने के लिए जाच एजनसी के खिलाफ कानूनी कारेवाही करेंगे और आपके कोशा द्यक्ष और सांसद एंडी गुपता के घर मंगलवार 6 फरवरी को एडी की रेड होने के बाद 7 फरवरी की शाम को आपकी यह प्रतिक्री आई इडी ने प्रेस रिलीज में बुद्वार 7 फरवरी को आरोप लगाया था कि इन्वेस्टिकेशन और डिजिटल सुबूतों से पता चला है कि दिल्ली जलबोट घोटाले का पैसा आप नेताओं को दिया गया है यह पार्टी के इलेक्शन फंड के लिए भी दिया गया है इसी बीच राहूल गांदी की भारत जोडो निया यातरा से भी एक अपडेट सामने आ रहा है राहूल गांदी ने कहा भारत जोडो यातरा के दुरान हमने देखा है कि देश की महिलाओं, किसानों, युवाओं और मजदूरों के साथ अन्याय हो रहा है हमें पता लगा कि अन्याय नफरत और हिंसा के बीच में लिंक है उनका कहना है कि अपने काम छोड़कर हमें यहां जंतर मंतर आना पड़ा चंडिगर के मेर चुनाव में घोटाला हुआ, 25% वोट का घोटाला कर गए आगे कितना घोटाला करेंगे हमें इस बात की चिंता है इसी के बीच आपको कुछ जारखंड के अपडेट्स दिये जाए जमीन घोटाले में मनी लॉंडरिंग के तहट गिरफतार हेमन सोरेन और आर्किटेक्ट बिनोट सिंग के बीच चैट होने का एडी ने किया दावा जाच एजेंसी ने कोट में हमन सोरेन और आर्किटेक्ट बिनोट सिंग के बीच पात सो उन्तालिस पेज के वट्साइप चैट होने की बात कही इसके कुछ पेज कोट में भी पेश किये है यह चैट ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर लेन देन से संबंदित है इसमें कहीं गोपनिय सुचनाएं भी है यही नहीं इसमें जारखंट स्टाफ सेलेक्शन कमिशन परिक्षा में शामिल कहीं कैंडिडेट्स के एड्मिट कार्ड भी शेर किये गए है इसी बीच हेमन सोरेन की रिमांट पास दिन और बढ़ा दी गई है इडी ने अपनी रिमांट पेटिशन में कहा कि जिस मोबाइल से बिनोद और हेमन्त के बीच चैटिंग हुई वह मोबाइल पेश करने के लिए कहा था लेकिन हेमन सोरेन ने वह मोबाइल इडी को नहीं दिया पांच दिन की रिमांट खत्म होने के बाद बुदवार को एडी ने उन्हें पीएम मेले कोट में पेश किया था जहां एडी ने साथ दिन और रिमांट मांगी कोट ने पांच दिन की रिमांट को मन्जूर किया है अगला नियूज अपडेट बिहार के सी ایم नितीश कुमार को लेकर बिहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमार ने बुद्वार को पीएम नरेंदर मोदी के साथ की मुलाकात दोनों के बीच करीब 30 मिनट की बात हुई इसके बाद नितीश कुमार ग्रिया मंतरी अमिच शाह और बीजेपी के राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नड़ा से भी मिले मुलागात के बाद मीडिया से कहा अब यहीं यानि कि NDA में रहेंगे बीच में दो बार जरूर इधर उधर हुए लेकिन अब कहीं नहीं जाएंगे लोगसबा चुनाओ के लिए NDA में सीट शेरिंग बोले अभी इस बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं बिहार में NDA सरकार बनने के बाद CM नितीश की PM मोदी से यह पहली मुलाकात है और सूतरों से ये भी खबर आ रही है कि नितीश L के अडवानी से भी मिल सकते है और इस समय की एक बहुत बड़ी और इंटरस्टिंग निउस आ रही है हरियाणा से हरियाणा में 100 करोड सह कारिता गोटाले की जाच का दायरा बढ़ाकर CM मनोहर लाल खटर ने मास्टर स्टोक खेला है उन्होंने 1995 में जब ICDP का आडिट कराने के फैसले से कॉंग्रिस को भी जटके में डाल दिया CM ने ये फैसला तब किया है जब विपक्ष इने इस गोटाले को ढाल बनाकर विदान सबा में घिरने की तयारी में है विपक्ष इस बार 20 फरवरी से शुरू होने वाले बजट सतर में सरकार के खिलाफ औव विश्वास प्रस्ताव लाने वाला है उसका आदार इस गोटाले को ही बनाया गया है लेकिन अब जाच केवल CM मनोहर का पिछला कारेकाल की ही नहीं बलकि सूबे के चार पूर्व मुख्य मंतरी के कारेकाल की भी होगी इसमें पूर्व मुख्य मंतरी और वर्तमान नेता प्रतिपक्ष बुपेंदर सिंग घुड़ा का भी कारेकाल चामिल है उनके साथ पूर्व CM बजन लाल, बंसी लाल, ओम प्रकाश चोटाला और वर्तमान सीम मनोहर लाल खटर के कारेकाल में केंदर और राज़सरकार द्वारा भीजी गई, गरन्ट की जाच की जाएगी पौर्लेमेंट में परदान मंतरी नरेंदर मोधी ने की पूर्व परदान मंतरी मनमohन सींग की तारीफ राजय सभा में कहीं और सदस्यों का कारेकाल पूरा हो रहा है। मैं मानता हूँ कि वे लोक तंत्र को ताकत देने आये थे मनमोहन सिंग 6 बार सांसद है और वे साल 2004-2014 तक देश के तेरवे प्रदान मंत्री रहे पीवी नरसिमा की सरकार में मनमोहन सिंग ने वित्त मंत्री का रोल निभाया था और उन्हीं के कायरेकाल के दौरान देश की अ झाल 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 झाल